चमन को छोड़ कर चहरे के नूर तक आए एक सक्स के बास थे हम इतनी दूर तक आए और बैलेंटाइन तक रह जाता है इसक सभी लेलाओं का कितने यासिक बिंदिया और सिंदूर तक आए हैं सभी लोगों का जिन लोगों का जिन लोगों ने इस कारिकरम को और तो सबसे पहले अपने माबाप के लिए दो लाइने बोलना चाहूंगा क्योंकि आज चाहे साहित की रहा पे हूँ जॉब में हूँ जहां कई भी हूँ जो कुछ भी हूँ सरिफ उनिकी बजह से हूँ तो जननत में तुमको देखा था जननत में तुमको देखा था प्रभू धर्ती पर भी आप मिले कुछ पिछले जनम के पुन्य रहे जो ऐसे माबाप मिले वा अच्छा है या अच्छा है वैसे पढ़ने में और कुछ आया था लेकिन दो लाइने जरूर सुनाओं सब लोगों सब लोगों ने बात की बेहनों पे और मणीपुर पे ठीक है तो दो लाइन मैं भी कहना चाहूँगा क्यों देश के नुकड चौराओं पर है बेटियां लाचार क्यों देश के नुकड चौराओं पर है बेटियां लाचार कहां मर गए जो कहते थे मैं भी चौकीदार जिनकी बेटी घर ना लोटी रोटी ना खाई होगी जिसकी बेटी घर ना लोटी रोटी ना खाई होगी ना जाने कितनी आखों को नीद नहीं आई होगी जिसकी बेटी घर ना लोटी रोटी ना खाई होगी ना जाने कितनी आखों को नीद नहीं आई होगी और दो लाइने और हैं इसके आगे फर्क नहीं है राम रहीम या रह्मान दिखाई दे धर काली का रूप जला दो गर सहतान दिखाई दे जो महला को उपियोगी सामान समझते हैं उन आखों में महला का सम्मान दिखाई दे और अब वो जो मैं पढ़ने के लिए आया था बहुत बढ़िया यार बहुत बढ़िया जो अब चमन को छोड़कर चहरे के नूर तक आए चमन को छोड़कर चहरे के नूर तक आए एक सक्स के बास्ते हम इतनी दूर तक आए और बैलेंटाइन तक रह जाता है इसक सभी लेलाओं का बैलेंटाइन तक रह जाता है इसक सभी लेलाओं का कितने यासिक बिदिया और सिंदूर तक आए है वाँ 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 क्या कहने यार वाँ आसुओं के समंदर को पिये जा रहा हूँ मैं तेरी इजाजत के बगेर जिये जा रहा हूँ मैं अच्छा है आसुओं के समंदर को पिये जा रहा हूँ मैं तेरी इजाजत के बगेर जिये जा रहा हूँ मैं हर रात पढ़ता हूँ तेरे पुराने ख़तों को और तेरी तस्वीर से बाते किये जा रहा हूँ अच्छा है यार अच्छा है आगे चार लाइने और है स्वागत सराफत करो या सरारत करो तुम हाँ जलू सराफत करो या सरारत करो तुम मगर इस रिष्टे की हिफाज़त करो तुम सराफ़त करो या सरारत करो तुम मगर इस रिष्टे से हिफाज़त करो तुम नाराज भी हो तुम चुपना बैठो कोई गिला, कोई सिक्वा, कोई सिकायत करो वाँ, अच्छा है यार, वाँ, वाँ नाराज फी हो तुई यू चुपना वैठो कोई गिला कोई सिक्वा कोई सिकायत करो तू और बक्त नहीं रहा अब ये बाते बनाने का आज मौसम है मिया कुछ कर दिखाने का खूब जानता हूँ महबत आज कल की मैं खूब जानता हूँ महबत आज कल की मैं आसिक रहा हूँ मैं भी तो अपने जमाने का बहुत बढ़िया यार वाँ बहुत बढ़िया खूब जानता हूँ महबत आज कल की मैं आसिक रहा हूँ मैं भी तो अपने जमाने का और पहली तनखा से रुपए जब बाप को भेजे तब समझ आया मुझे मतलब कमाने का बहुत अच्छे आर बहुत अच्छे आर बहुत अच्छे आर बहुत अच्छे आर बहुत अच्छे ने ढूर लेती है, इनको कौन देता है पता मेरे आसे आने का, वा, बहुत अच्छे यार, वा, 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 क्या कहने, इनको कौन देता है पता मेरे आसे आने का, क्या कहने आ, वा, आगे कुछ लाएने हैं, कुछ चिराग आधियों में संभाले गए थे, तब कुछ घरों में उ तब कुछ घरों में उजाले गए थे, यूही नहीं हम महफिल की सान बन गए, हम भी कुछ महफिलों से निकाले गए थे, तब कुछ घरों में उजाले गए थे, यूही नहीं हम महफिल की सान बन गए, हम भी कुछ महफिलों से निकाले गए थे, यूही नहीं हम महफिल की सान बन गए हम भी कुछ महफिलों से निकाले गए थे जंगली सापों से हमें कोई खत्रा नहीं था मगर दसने वाले सभी आस्तीन में पाले गए थे अच्छा है यार बहुत अच्छे वाँ गर मिल जाए जमाना तो जमाने से भी क्या होगा तो अगर लौट आए तो तेरे आने से क्या होगा लोग मरहम की सीसी में नमक लिए फिरते हैं जख मगर दिखाओं तो दिखाने से भी क्या होगा वा यार अच्छा है बहुत अच्छा है वाँ तो दिखाने से भी क्या होगा दुनिया से परेशा है उनको लफ़ों का मरहम काफी है क्या बात है क्या बात है अपनों के सताए है इनको सेर सुनाने से भी क्या होगा तबियत कभी बिगड़ती थी बस घर का खाना खाते थे हाँ तबियत कभी कालेज में थे या जब जोग कर रॺ थे अभी भी कर रह lại है तो जब तबियत ज्यादा खराब होती है तो घर पे चले जाता है मा के हाथ का खाना खाएंगे खुली हवाला की सही हो जाएंगे तो उसी पे लिखा है कि जब तबीयत कभी बिगड़ती थी बस घर का खाना खाते थे जो मा के हाथ से बनाना हो उस खाने से भी क्या होगा अच्छा है या अच्छा है है मैदाने जंग में दुस्मन से डर जाने से भी क्या होगा अच्छा है बहुत अच्छा है जीवन के संघर्सों से जीवन के संघर्सों से लड़ो मिसाल बन जाओ तुम चंद मुस्किलों से डर कर मर जाने से भी क्या होगा अच्छा है बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है खेल हो या फिर जंग हो कोई, हार जीत तो हिस्सा है, करो जीत की तैयारी घवराने से भी क्या होगा, चाहे जितना जोर लगा लो, भीड नहीं सुनने वाली, चाहे जितना जोर लगालो भीड नहीं सुनने वाली, बजन वात में ना हो तो चिलाने से भी क्या होगा, … क्या कहने आप चाहे जितना जोर लगा लो भीड नहीं सुनने वाली बजन बात में ना हो तो चिलाने से भी क्या होगा बहुत अच्छे आप जक्मों पे हर्प से मरहम लगाने वाला मुस्किल से मिलता है कोई से सुनाने वाला बड़ा एहसान है सबका जो दुनिया से पहचान कराई जुग जुग जिये हर सक्ष मेरा दिल दुखाने वाला अच्छा यार बहुत अच्छा खुद जहर खाके मरता है देश का अन दाता अधेरे में अक्सर सोता है दिया बनाने वाला और कहता था सूरज बनकर मुझे जिन्दगी रौसन करेगा मगर अब इद का चांद हो गया है मेरा चाहने वाला पड़ी जरूरत हमने मा के हाथ का कंगन बेश दिया पड़ी जरूरत हमने मा के हाथ का कंगन बेश दिया चंदन से लिपटे सापों ने खुद ही चंदन बेश दिया पड़ी जरूरत हमने मा के हाथ का कंगन बेश दिया चंदन से लिपटे सापों ने खुद ही चंदन बेश दिया सुनो परिंदो तुम्हें लड़ाकर अपने अपने मज़ब पर कंगन बेश दिया वाँ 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 दुवारा पढ़े दुवारा पढ़े वाँ सुनो परिंदो तुम्हें लड़ाकर अपने अपने मज़ब पर कंगन बेश दिया इस रावणवी राकी पर तुम घर बापस जो नहीं लोटे इस रावनवी राकी पर जो घर तुम बापस नहीं लोटे मतलब तुमने चंद सिक्कों में अपना सावन बेश दिया बहुत बढ़िया यार बूरी मा तुलसी का पौदा जहां लगाया करती थी क्यों तुमने वो गाओं वाला प्यारा आंगन बेश दिया बेश दिया वाँ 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 बहत अच्छे यार परे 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 दुभारा परे कर्ति थी क्यों तुमने वो गाओं वाला प्यारा आगन बेश दिया यार